सबके लिए नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर अभिलाष। आज हम डिस्कस करने वाला है सबसे ज़्यादा डरने वाली बात और तकलीफ देने वाली बात क्या है, मोशन जाने वक्त दर्द है या मोशन में खून आना, वो क्यों होगा और उसके लिए कारण क्या क्या हो सकता है और उसके लिए इलाज क्या होगा, हम इस वीडियो में हम डिस्कस कर लेंगे। तो हम देखा गया तो हमारा नॉर्मल इंसान में ये हाथड़ी देखा गया तो भी दो तरीका का हाथड़ी होता है। छोटा हाथड़ी उसी को स्मॉल इंटेस्टाइन कहा जाता है और बड़ी हाथड़ी उसी को लार्ज इंटेस्टाइन बोला जाता है। अगर देखा गया तो हम लोगों को अगर मोशन जाने में अगर खून आ गया तो उसका मतलब है वो खून यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ पे कहीं पे भी, ये स्टमक में भी हो, ये स्मॉल इंटेस्टाइन में भी हो, ये लार्ज इंटेस्टाइन में भी हो, कहीं से भी ब्लीडिंग हो गया तो मोशन में ही ये खून आने की चांसेस रह जाता है। अगर ये मोशन में खून आने के लिए कारण देखा गया तो बहुत सारे कारण हो सकता है। उसमें देखा गया तो ये स्टमक में अल्सर्स की वजह से भी हो सकता है। जिन लोगों में एसिडिटी बहुत ज़्यादा होके जो लोग बहुत ज़्यादा दवाई लेते रहते हैं उन लोगों में कहीं पे भी ये स्टमक के अंदर एसिडिटी की वजह से अल्सर्स हो गया, या कोई भी लोग ज़्यादा दारू पी रहे हैं, दारू पीने से भी उसका लिवर प्रॉब्लम से जुड़ के ये एसिडिटी भी बढ़ के उन लोगों में यहाँ पे अल्सर्स बन के उसमें भी खून मोशन में आ सकते हैं। या नहीं है तो स्मॉल इंटेस्टाइन्स, चोटी हाथड़ी में भी कहीं पे भी कैंसर हो या कहीं पे गांठ है उन लोगों में भी ये मोशन में आ सकते हैं। या बड़ी हाथड़ी में भी पॉलिप्स बोला जाता है, मतलब जो एक्स्ट्रा ग्रोथ ऑफ टिश्यू होने के वजह से मोशन जाते समय और रगड़ने की वजह से भी खून आ सकते हैं। या बड़ी हाथड़ी में कहीं पे कैंसर, उसी को हम लार्ज इंटेस्टाइन कैंसर या कोलोन कैंसर बोला जाता है। ये कोलोन कैंसर देखा गया तो इंडिया में देखा गया तो बहुत सारे कारण होता है कैंसर के लिए। मान लीजिए ब्रेस्ट कैंसर हो, लंग कैंसर हो या कोलोन कैंसर हो, लिवर कैंसर हो। ये कोलोन कैंसर आजकल जो हमारा डाइटरी हैबिट्स जैसे बदल रहा है, पूरा प्रोसेस्ड फूड खा रहा है या फास्ट फूड खा रहा है या पूरा अनहेल्थी लोकल स्ट्रीट फूड खा रहा है, ये सारी बढ़ने की वजह से भी इंडिया में आजकल देखा गया तो ये कोलोन कैंसर बढ़ बढ़ के हम लोग देख पा रहे हैं। इसके अलावा सबसे इम्पॉर्टेंट कारण ये मोशन में खून आने के लिए देखा गया तो सबसे इम्पॉर्टेंट आ जाता है ये मोशन जाने के लास्ट पार्ट में जो बना जाता है पाइल्स। ये पाइल्स में भी बहुत सारी लोगों को ये पाइल्स की वजह से ही ब्लीडिंग होते रहते हैं। तो अगर आप घर पे ही बैठ के आम आदमी को कैसे समझ जाएगा वो पाइल्स की वजह से ब्लीडिंग हो रहे है या कैंसर की वजह से ब्लीडिंग हो रहा है, वो ब्लीडिंग पूरा नीचे से हो रहा है या ऊपर पे कहीं पे प्रॉब्लम है। जनरली डॉक्टर के पास आ गया तो डॉक्टर कुछ सवाल पूछते रहते हैं। उस सवाल में क्या होता है कि पहले सवाल ये पूछते हैं कि कलर कैसे है, क्योंकि खून में भी हम देखा गया तो खून में भी बहुत सारे कलर्स हो सकता है। मान लीजिए इसी में देखा गया तो ब्राइट रेड कलर भी हो सकता है या डार्क रेड कलर भी हो सकता है या मेरून कलर भी हो सकता है या ब्लैक कलर भी हो सकता है। तो डॉक्टर ये कलर के बारे में क्यों पूछा गया देखा गया तो ये कलर के हिसाब से ही हम लोकेशन प्रेडिक्ट कर सकते हैं। जैसे अगर मान लीजिए ब्राइट रेड कलर आ गया, ब्राइट रेड मतलब जनरली खून भी ब्राइट रेड कलर में ही होता है। अगर मान लीजिए ये ब्राइट रेड पेशेंट कंप्लेंट गया तो उसका मतलब है वो ऊपर से नहीं है, नीचे से ही हो रहा है। तो ब्राइट रेड कलर आ गया तो मोस्टली वो पाइल्स की वजह से होगा या fissure की वजह से होगा या बड़ी आंतड़ी में कैंसर ऐसे कुछ है तो मतलब यहाँ का प्रॉब्लम्स हो या यहाँ का प्रॉब्लम्स हो, ये प्रॉब्लम्स अगर है तो खून ब्राइट रेड आ सकता है। अगर वही पेशेंट हल्का सा डार्क रेड बोला गया तो डार्क रेड क्यों होता है देखा गया तो जनरली भी हमारा पेट में ये स्टमक बोला गया जो ऑर्गन है उसमें से एसिड प्रोडक्शन सब लोगों को हो ही जाता है। तो ये कलर चेंजेस क्यों हो रहा है देखा गया तो जनरली ब्लड देखा गया तो सिर्फ ब्राइट रेड होना है। जब ये ब्राइट रेड ब्लड एसिड से जुड़ गया या हम जो खाना खा रहे हैं उससे जुड़ गया है तो उसका कलर बदलते रहते हैं। तो अगर मान लीजिए पेशेंट को डार्क रेड में कलर आ गया तो उसका मतलब है वो नीचे पार्ट से नहीं है, थोड़ा सा ऊपर पार्ट्स में या स्मॉल इंटेस्टाइन में, छोटी हाथड़ी या बड़ी हाथड़ी का शुरुआत पार्ट्स में कहीं पे ब्लीडिंग हो गया तो उसका खून डार्क रेड होने की चांसेस रह जाता है। अगर वही ब्लड थोड़ा सा मेरून कलर में या ब्लैक कलर में आ रहा है तो उसका मतलब है उसका ब्लीडिंग और ऊपर से हो रहा है। मान लीजिए यहाँ पे जो स्टमक दिख रहा है यहाँ पे अल्सर है तो क्या होगा, यहाँ पे अल्सर से वो खून आते रहता है और यही खून एसिड से जुड़ के वो दोनों एसिड और खून जब एक बार मिक्स हो जाता है वही कालापन हो सकता है। तो ये कलर के हिसाब से भी हम ब्लीडिंग कहाँ से होगा बोल के सोच सकते हैं एंड कलर के हिसाब से ही इन्वेस्टिगेशंस भी कराना पड़ेगा। अगर पेशेंट ब्राइट रेड कलर बोला गया, जैसे हमने बोला वो नीचे से ही होगा बोल के, आधा केसेस में हम क्लिनिकल एग्जामिनेशन मतलब डॉक्टर देखते ही अगर पाइल्स हो या fissure हो, नीचे का प्रॉब्लम्स हो, समझ जाते हैं। अगर कुछ लोगों में थोड़ा सा बुढ़ापा लोग आ गया, उन लोगों में कैंसर जैसे बीमारी रूल आउट करने के लिए उन लोगों में एंडोस्कोपी करना पड़ेगा। एंडोस्कोपी में क्या करेंगे, जो मोशन जाने के रास्ता है वहां से एक कैमरा अंदर डाल के अंदर क्या क्या बीमारी है देख पाएगा हम एंडोस्कोपी के दौरान। तो अगर आदमी का एज 50 के ऊपर है तो उन लोगों में हम ज़्यादा कैंसर सस्पेक्ट करते हैं, इसलिए उन लोगों में एंडोस्कोपी की ज़रूरत पड़ सकते हैं। अगर वही पेशेंट ब्लैक कलर या मेरून कलर में मोशन में खून आ रहा है बोला गया तो उन लोगों में नीचे से एंडोस्कोपी के अलावा ऊपर से भी एंडोस्कोपी करके हम देखने की ज़रूरत पड़ सकते हैं। इसके अलावा क्या क्या पूछा गया कलर के बिना देखा गया तो कलर के अलावा हम पेशेंट से ये पूछा गया तो भी मोशन जाते वक्त कितना तकलीफ दे रहा है, मतलब तकलीफ मतलब क्या है, मोशन जाते समय दर्द हो रहा है या नहीं है, पेन हो रहा है या नहीं है, या कुछ मांसपेशियां जैसे कुछ बाहर आ रहा है या नहीं है। मतलब मोशन जाने वक्त के यहाँ पे कुछ बाहर लटक रहा है या नहीं है, मोशन जाते समय अंदर से कुछ बाहर आ रहा है या नहीं है, वो पूछ सकते हैं। अगर दर्द है बोला है या मांस कुछ बाहर आ रहा है बोला गया तो वो मोस्टली पाइल्स बीमारी की वजह से हो सकता है या fissure बीमारी की वजह से हो सकता है। एंड इसके अलावा क्या क्या पूछा जाएगा, पेशेंट दारू पी रहे या नहीं पी रहे, सिगरेट पी रहे या नहीं पी रहे, क्योंकि उसकी वजह से भी ये कभी भी मोशंस में ब्लड आने के चांसेस रह जाता है। तो बीमारी के हिसाब से बीमारी पता करने के लिए बहुत सारी मोडालिटीज है, उसमें एक होता है, पहला होता है डॉक्टर की एग्जामिनेशन कराना, और डॉक्टर एग्जामिनेशन एक बार करने के बाद अगर पाइल्स या fissure नहीं है तो उन लोगों में जिन लोगों के ज़रूरत है एंडोस्कोपी में भी नीचे से कराना टेस्ट को सिग्मोइडोस्कोपी या कोलोनोस्कोपी कहा जाता है, एंड ऊपर से जो कर जाता है उसको अपर जीआई एंडोस्कोपी बोला जाता है। तो ये सारी कौन सा एंडोस्कोपी कराना, नीचे से कराना या ऊपर से कराना, वो पूरा मोशन में कितना खून आ रहा है, उसका कलर कैसे है एंड उम्र के हिसाब से बोला जाता है।
अगर आप लोगों को भी किसी को मोशन में अगर खून आ रहा है तो आपको डॉक्टर ने क्या बीमारी बताया, आप एक बार कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और कुछ अपॉइंटमेंट्स चाहिए या और कुछ बीमारी के बारे में जानकारी चाहिए तो नीचे दिया गया कॉन्टैक्ट हेल्पलाइन में आप संपर्क कर सकते हैं। Thank you.